हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 Android mobile phone में आप, अगर आपके मोबाइल फोन का जो fingerprint sensor होता है ना, तो वो आपका काम नहीं कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन का है ना fingerprint अगर प्रॉब्लम आ रही है, fingerprint fingerprint के जरिए फोन अनलॉक नहीं हो रहा है या फिर किसी और वजह से कोई भी काम नहीं कर रहा है, ठीक है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले आपको जो है ना अपने fingerprint का ये जो साइड में सेंसर होता है ना, सेंसर को आपको fingerprint sensor को आपको किसी कपड़े से अच्छे से साफ कर लेना है। होता क्या है कि हम उस पर सेंसर के ऊपर ना थोड़ा बहुत पानी चिपक जाता है, ठीक है, हल्का फुल्का लेयर चिपक जाती है, जिसकी वजह से fingerprint sensor काम नहीं करता, ठीक है ना। तो इसलिए आपको जो है fingerprint sensor को कपड़े से अच्छे से साफ कर लेना है और अपने हाथ को भी जो है अच्छे से साफ कर लेना है, जिस उंगली से आप जो है अपने fingerprint sensor पर टच करते हैं, ठीक है, उस उंगली को भी साफ कर लेना है। अब देखिए अगला काम आपको ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार ना रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन में जो fingerprint sensor आपने fingerprint जो आपने लगा रखा है ना, उस fingerprint को आपको ना डिलीट कर देना है, रिमूव कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको दोबारा से एक नया fingerprint आपको सेट कर लेना है, ठीक है। इससे भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको ना सबसे ऊपर की साइड ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड में सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप कर लेना है। तो आपका ये पेज आता है, इसमें आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप कर लेना है, ठीक है। अगर दोस्तों आपको इस वाले पेज पे ना कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे अगर दिखाई देता है तो उसे टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को रीसेट करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है फोन को। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। आपको नीचे की साइड में फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे आपको टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके fingerprint की जो सेंसर की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके मोबाइल फोन के जो fingerprint की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।